आलू एक ऐसा इंग्रेडिएंट है जो हर एक के किचन में इजीली अवेलेबल होता है। तो आज हम आलू की ऐसी ही चटपटी मज़ेदार रेसिपी बनाने जा रहे हैं। इसके लिए हमें चाहिए दो इंच कटी हुई अदरक, दो हरी मिर्च। हमने यहाँ चार मीडियम साइज़ के आलू लिए। एक आलू को हमने चार पीस, आठ पीसेस में काटा है। अगर आपके पास स्मॉल आलू है तो आप इसके चार पीस भी कर सकते हैं। थोड़ा सा कटा हुआ धनिया लिया है, एक चम्मच जीरा, दो सूखी लाल मिर्च, एक तेज़पत्ता, आठ से दस काली मिर्च और हमने यहाँ पे आम का अचार लिया है। आप चाहें तो मिक्स अचार भी ले सकते हैं। अब हमने आधा बाउल दही लिया है और हमने अदरक और मिर्च को अच्छे से कूट कर उसका पेस्ट बना लिया है और उसे मिला लिया है। अब हमें कढ़ाई ली है, उसमें चार से पाँच चम्मच करीब तेल लिया है, उसे हमने हीट कर लिया है। इसमें हमने हींग, लाल, सूखी लाल मिर्च, तेज़पत्ता, जीरा डाल के अच्छे से मिला लिया है। अब हम इसमें आलू डाल देंगे और इसे मिला लेंगे। आलू के बाद हमने इसमें आधा चम्मच करीब लाल मिर्च डाली है, हल्दी पाउडर डाला है। उसके बाद हमने एक चौथाई धनिया पाउडर और एक चौथाई गरम मसाला डाल के इसे पाँच से सात मिनट के लिए ढक के पका दिया है। अब हम इस आलू को हमें बहुत नहीं पकाना है। इसके बाद हमने इसमें थोड़ा बारीक धनिया डाल दिया है और इसको मिलाने के बाद अब हम इसमें जो हमने दही का पेस्ट बनाया था वो मिला के हमने इसको अच्छे से चला दिया है। दही डालते वक्त या तो गैस की गैस की फ्लेम बहुत बिल्कुल धीमी कर दें या फिर गैस को बंद करके ही दही डालें, नहीं तो दही फट जाएगा। अब इसको अच्छे से मिलाकर इसको पकने के लिए रख देंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे आलू गल गए हैं। अब आलू गलने के बाद हम इसमें गैस को बंद कर देंगे और इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और इसे अच्छे तरीके से मिला लेंगे। तो देखिए हमारी चटपटी मज़ेदारी aloo ki sabzi बनकर तैयार हो गई है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट में बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।